Hello student, welcome to C R international online classes. बेटा कल हमने ये स्टार्ट किया था कि क्लासिफिकेशंस ऑफ ओशियंस फ्लोर, कि ओशियन फ्लोर का जो क्लासिफिकेशन है वो स्टार्ट किया था। उसमें हमने कॉन्टिनेंटल शेल्फ के बारे में, यानी महाद्वीपीय मगन तट क्या होता है, कि महाद्वीपीय मगन तट के बारे में उसमें हमने डिस्कस है वो कर दिया था। आज हम डिस्कस करेंगे इसमें महाद्वीपीय ढाल यानी कॉन्टिनेंटल स्लोप, ठीक है, कॉन्टिनेंटल स्लोप यानी महाद्वीपीय ढाल के बारे में आज हम डिस्कस करते हैं कि यह महाद्वीपीय मगन तट के किनारे की जो महाद्वीप यानी कॉन्टिनेंटल जो शेल्फ है उसके किनारे यानी शोर की महा, यह महाद्वीपीय मगन तट के किनारे और महाद्वीपीय उत्थान कि जहां से महाद्वीप का उत्थान होता है कि महाद्वीपीय मगन तट के किनारे और महाद्वीपीय उत्थान के बीच का वह ढाल होता है जो साधारणतः यानी उनके बीच का वह ढाल होता है जो नॉर्मली खड़ा यानी जिसका स्लोप ज्यादा हो और अधिक तीव्र, यानी वह खड़ा होता है और अधिक तीव्र है उसका ढाल है वो होता है। इसका ढाल टू डिग्री से फाइव डिग्री तक होता है, यानी महाद्वीपीय जो स्लोप है या महाद्वीपीय जो ढाल है इसका ढाल दो डिग्री से लेकर पांच डिग्री तक होता है। इसकी गहराई 200 मीटर से 300 मीटर तक होती है और महाद्वीपीय ढाल की जो डेप्थ होती है या गहराई होती है वो 200 मीटर से 300 मीटर तक इसकी गहराई है वो होती है। आकृति की दृष्टि से महाद्वीपीय ढाल पांच प्रकार के होते हैं। अब अगर हम इनकी शेप के ऊपर जाते हैं या आकृति के ऊपर जाते हैं तो आकृति की दृष्टि से जो महाद्वीपीय ढाल है वो पांच प्रकार के होते हैं, जिसमें पहला आता है अधिक तीव्र ढाल, यानी उसमें स्लोप है वो बहुत ज्यादा हाई होता है, जिनके धरातल कैनियन के रूप में कटे होते हैं और उनका जो धरातल होता है, जो फ्लोर होता है वो कैनियन के रूप में। कैनियन क्या होता है कि वी शेप, जैसे कि ये वी शेप की वैली होती है, इसी वी शेप की वैली का ही गहरा रूप कैनियन है वो कहलाता है। तो इनके जो ढाल होते हैं वो कैनियन के रूप में कटे होते हैं, ठीक है। सेकंड है मंद ढाल, यानी यहाँ पर जो ढाल है वो बिल्कुल मंद होता है, यानी कम ढाल होता है, जिन पर लंबी लंबी पहाड़ियां तथा बेसिनें होती हैं, कि उसके ऊपर लंबी लंबी पहाड़ियां और लंब उसके ऊपर बेसिनें हैं वो होती हैं। तीसरा आता है भ्रंशित ढाल, ठीक है। फोर्थ है सीढ़ी नुमा ढाल। अब सीढ़ी नुमा ढाल कैसे होगा, जैसे ये स्टेयर्स के रूप में, ऐसे step by step by step ढाल है वो ऐसे ऐसे धीरे धीरे है वो बढ़ता जाता है, यानी सीढ़ी नुमा ढाल। फिर फिफ्थ है वे ढाल जिन पर समुद्री पर्वत स्थिर होते हैं, कि वो ढाल जिनके ऊपर जो समुद्रों के जो पर्वत हैं वो स्थिर होते हैं, यानी स्टेबल होते हैं। तो ये आकृति के हिसाब से जो महाद्वीपीय ढाल है वो पांच प्रकार के होते हैं। अब नेक्स्ट इसमें आता है कि महाद्वीपीय उत्थान, ठीक है, कि महाद्वीपीय उत्थान यानी कॉन्टिनेंटल राइज, महाद्वीपीय उत्थान कॉन्टिनेंटल राइज। समुद्र के नीचे जहां, समुद्र के नीचे यानी पानी के नीचे जहां महाद्वीपीय ढाल का अंत होता है, यानी जहां पर देखो जहां महाद्वीपीय मगन तट का अंत होता है उसके बाद महाद्वीपीय ढाल शुरू होता है, लेकिन जहां महाद्वीपीय ढाल का अंत होता है उसके बाद महाद्वीपीय उत्थान, ठीक है, कॉन्टिनेंटल राइज है वो स्टार्ट होता है। वहीं मंद ढाल वाले महाद्वीपीय उत्थान का आरंभ होता है, यानी जहां पर महाद्वीपीय ढाल का अंत होता है वहीं पर मंद ढाल वाले महाद्वीपीय उत्थान का आरंभ होता है, यानी वहीं से कॉन्टिनेंटल राइज है वो स्टार्ट होता है। इसकी ढाल 0.5 से 1 डिग्री तक होती है, यानी इसकी जो ढाल है यानी इसका जो स्लोप होता है इसका स्लोप 0.5 डिग्री से 1 डिग्री तक इसका स्लोप है वो होता है। इसका सामान्य ऊंचावच भी कम होता है, यानी इसका जो नॉर्मली रिलीफ है वो भी है कम होता है, यानी सामान्य ऊंचावच है वो ज्यादा नहीं होता बल्कि सामान्य जो ऊंचावच है वो कम होता है। गहराई बढ़ने के साथ यह लगभग समतल होकर कि जैसे जैसे गहराई यानी जैसे जैसे हम नीचे चले जाते हैं या गहराई में जाते हैं, गहराई बढ़ने के साथ साथ यह नितल मैदान में विलीन हो जाता है, यानी जो नितल मैदान है फ्लोर आता है उस फ्लोर में यह समाप्त है वो हो जाता है। यहीं पर महाद्वीपीय खंडों का अंत माना जाता है और यहीं पर जो महाद्वीपीय खंड होते हैं उनका अंत है यानी फिनिशिंग है वो मानी जाती है। अब नेक्स्ट इसमें आता है कि नितल मैदान यानी एबेसियल प्लेन, ठीक है, बिल्कुल लास्ट में जाकर महासागर का जो नितल है वो बिल्कुल प्लेन है वो हो जाता है। महाद्वीपीय उत्थान के बाद कि महाद्वीपीय उत्थान के बाद कॉन्टिनेंटल राइज के बाद महासागर की तली एक विशाल यानी महासागर की जो तली है वो एक विशाल मैदान की भांति नजर आती है, कि वो महासागर की जो तली है वो एक बड़े मैदान की तरह है वो नजर आती है, जिसकी गहराई 4000 से 6000 मीटर तक होती है। और महासागर तली की जो गहराई है वो 4000 से लेकर 6000 मीटर तक है वो होती है। इन्हें गंभीर सागरीय मैदान भी कहते हैं, यानी इनको गंभीर सागरीय मैदान है वो भी कहा जाता यानी डीप सी प्लेन्स, गंभीर सागर मैदान डीप सी प्लेन्स है वो भी कहा जाता है। सागरों के कुल तट का 77% भाग, यानी सागरों के कुल तट का जो 77% भाग है वो इन्हीं नितल मैदानों ने घेरा हुआ है। कि महासागरों के तट का 77% जो भाग है वो इन्हीं यानी डीप ओशियंस प्लेन्स हैं, इन्हीं ने घेरा हुआ है। वास्तव में नितल मैदान उन क्षेत्रों में अधिक पाए जाते हैं और वास्तव में जो नितल मैदान है वो उन क्षेत्रों में अधिक पाए जाते हैं जहां स्थल जनित अवसादों की पूर्ति अधिक मात्रा में होती है। कि नितल मैदान उन क्षेत्रों में अधिक पाए जाते हैं जहां स्थल जनित यानी स्थल के जो अवसाद होते हैं, सेडिमेंट्स होते हैं, उनकी क्वांटिटी है वो, उनकी पूर्ति है वो ज्यादा मात्रा में होती है। और इनकी पूर्ति कहाँ से होती है कि इनकी पूर्ति होती है नदियों के माध्यम से। नदियां अपने साथ जो सेडिमेंट्स ज्यादा बहा कर लाती हैं उन्हीं क्षेत्रों में सागरीय नितल मैदान है वो ज्यादा पाए जाते हैं। अवसादों की अधिकता नितल मैदानों की विषम आकृतियों को अपने अंदर छिपा लेती है, जिससे मैदान समतल दिखाई देते हैं। अब अवसाद यानी सेडिमेंट्स जब अधिक मात्रा में होती हैं तो महासागरीय मैदान के ऊपर जो आकृतियां यानी शेप्स में जो विषमताएं पाई जाती हैं वो उन विषमताओं को भर देती हैं, जिससे गंभीर सागरीय मैदान है वो एक समतल मैदान की तरह दिखाई देता है। अब देखो ये चार जो उपभाग थे इनके अलावा कुछ लघु आकृतियां हैं वो भी महासागरों की फ्लोर के ऊपर पाई जाती हैं, उच्चावच की लघु आकृतियां। महासागरीय नितल के उपयुक्त चार प्रमुख भाग एकदम सपाट नहीं होते। कि महासागरीय नितल के जो ऊपर वाले चार भाग हैं जैसे continental rise, continental slope, continental shelf, abyssal plain, इनके अलावा जो प्रमुख एकदम सपाट है वो नहीं होते, बल्कि उन पर कि इन चारों के ऊपर भी स्थलीय स्थानीय स्तर पर विविध प्रकार की अंत्य समुद्री आकृतियां और स्वरूप पाए जाते हैं। कि यानी कॉन्टिनेंटल राइज, कॉन्टिनेंटल स्लोप, ठीक है, कॉन्टिनेंटल प्लेन, एबिसल प्लेन, इनकी ये भी एकदम से बिल्कुल सपाट नहीं होती, यानी एकदम से प्लेन नहीं होती, इनके ऊपर भी कुछ छोटी मोटी लघु आकृतियां हैं वो पाई जाती हैं। जिसमें फर्स्ट आता है आपका जलमग्न कटक, ठीक है, जलमग्न कटक यानी सबमैराइन रिज। महासागरों की तली पर स्थित सैकड़ों किलोमीटर चौड़ी और हजारों किलोमीटर लंबी पर्वत श्रेणियों को जलमग्न कटक कहते हैं। कि महासागरों की तली के ऊपर सैकड़ों मीटर तो चौड़ी और हजारों किलोमीटर लंबी पर्वत जो श्रेणियां हैं उनको जलमग्न सबमैराइन रिज है वो कहा जाता है।
मिड अटलांटिक रिज ऐसी समुद्री कटकों का सर्वोत्तम उदाहरण है। ये जलमग्न कटक पृथ्वी पर सबसे लंबे पर्वत तंत्र का निर्माण करते हैं कि मिड अटलांटिक जो रिज है वो जलमग्न कटक का सबसे अच्छा उदाहरण है और ये लंबे जो कटक हैं ये पृथ्वी पर सबसे बड़े पर्वत तंत्र का निर्माण है वो करते हैं। अत्यधिक ऊंचावच वाले इन जलमग्न पर्वतों की कुल लंबाई 75,000 किलोमीटर से भी अधिक है। यानी इनकी जो कुल लंबाई है वो 75,000 किलोमीटर, ठीक है, 75,000 किलोमीटर से भी अधिक, यानी इनकी जो गहरा ये 75,000 किलोमीटर से भी अधिक है वो इनकी लंबाई है। ये पर्वत तंत्र प्राय महासागरों के मध्य में पाए जाते हैं। इन पर्वत श्रृंखलाओं के शिखर की ऊंचाई ढाई हजार किलोमीटर तक हो सकती है, मगर इन्हें शिखर कहीं कहीं समुद्र तल से ऊपर निकलकर द्वीपों का निर्माण करते हैं। और कहीं कहीं इनके जो शिखर है वो समुद्र तल से यानी वाटर लेवल से, समुद्र का जो लेवल है उससे ऊपर निकलकर एक आइलैंड का यानी द्वीपों का निर्माण है वो करते हैं, जैसे आइसलैंड द्वीप, ठीक है, ओजोर्स और केप वर्डे द्वीप ऐसी ही नि-, निगमन कटकों की समुद्र से बाहर निकली चोटियां हैं। सारी दुनिया में पाई जाने वाली जलमग्न कटकें पृथ्वी पर विवर्तनिक हलचलों की गवाह है कि सारी पृथ्वी पर जो पाई जाने वाली जो सबमराइन रिज है वो विवर्तनिक टेक्टोनिक मूवमेंट्स की क्या है, एक एविडेंस के रूप में है। अब नेक्स्ट आता है नित्तल पहाड़ियां, ठीक है, यानी एबेसल हिल्स। महासागरों की के तल पर समुद्री जल में डूबी हजारों एकांकी पहाड़ियां पाई जाती हैं कि महासागरों तक की तली के ऊपर जल में डूबी हजारों एकांकी जो हिल्स हैं या पहाड़ियां हैं वो पाई जाती हैं, जिनकी चोटी नितल से जल में डूबे ऐसे पर्वत जिनकी चोटी नितल से तीन हजार से साढ़े चार हजार मीटर तक ऊंची हो समुद्री टीले कहलाते हैं। कि जल में डूबी ऐसी चोटी जिनकी तीन हजार से साढ़े चार हजार मीटर ऊंची हो, इनको क्या कहते हैं, इनको कहते हैं बेटा समुद्री टीले। सपाट शीर्ष वाले समुद्री पर्वतों को गोयोट कहा जाता है। अब सपाट शीर्ष यानी ये जो ये है क्या है कि प्लेन, इसको गोयोट कहते हैं, ठीक है, कि ये क्या है कि ये बिल्कुल कौन शेप में ना होकर ये प्लेन शेप में हो तो इसको गोयोट है वो कहा जाता है सपाट शीर्ष वाले।
एम्पेरर समुद्री टीला जो प्रशांत महासागर में हवाई द्वीप समूह पर का विस्तार है, इसका अच्छा उदाहरण है। महासागरीय नितल पर ऐसी सभी आकृतियों की रचना ज्वालामुखी क्रिया से होती है। और महासागरीय नितल पर ऐसी आकृतियों की रचना यानी नितल पहाड़ियां, इनकी जो फॉर्मेशंस है वो वोल्केनिक इरप्शन से इनकी फॉर्मेशन से होती है, ज्वालामुखी क्रिया से इनकी रचना है वो होती है। इसके बाद नेक्स्ट आता है आपका जलमग्न खाइयां या गर्त। महासागरीय नितल पर स्थित तीव्र ढाल वाले लंबे पतले और अवनमन को खाई या गर्त कहते हैं। इनकी गहराई सामान्यतः साढ़े पांच हजार मीटर होती है और इनकी जो गहराई है सामान्यतः नॉर्मली यानी साढ़े पांच हजार मीटर इनकी डेप्थ है वो होती है। यह महासागरों के सबसे गहरे भाग होते हैं जिनका तल महासागरों के औसत नितल से काफी नीचा होता है। इनकी उत्पत्ति वलन अथवा भ्रंश के कारण होती है। और इनकी जो ओरिजिन है ये महासागरों क्या है कि सबसे गहरे भाग होते हैं। ये महासागरीय खाई और गर्त महासागरों के सबसे गहरे भाग होते हैं और इनकी जो उत्पत्ति है वो वलन और भ्रंश के कारण इनकी उत्पत्ति होती है। वलन और भ्रंश के कारण क्या होता है कि जैसे फिर भाग का ऐसे बैंड होना, इनके कारण ही इनकी ओरिजिन है वो होता है। जैसे प्रशांत महासागर का मेरियाना गर्त है वो विश्व का सबसे गहरा गर्त है, उसकी जो डेप्थ है वो 11,075 मीटर के आसपास है। ये जलमग्न संकीर्ण खाइयां अपने निकटवर्ती मोड़दार पर्वतों अथवा द्वीपमालाओं के समानांतर स्थित होती हैं। सक्रिय ज्वालामुखी और प्रबल भूकंप वाले क्षेत्रों से संबंधित होने के कारण इनका प्लेटों के संचयन के, के अध्ययन के लिए काफी महत्व है। अब अभी तक लगभग 57 गर्तों को खोजा गया है, यानी अभी तक अभी तक नॉर्मली 57 यानी 57 जो गर्त हैं वो सभी तीनों महासागर को मिलाकर, अटलांटिक महासागर, हिंद महासागर, प्रशांत महासागर, तीनों महासागरों को मिलाकर 57 गर्तों को अभी तक है वो खोजा गया है, जिनमें से 32 प्रशांत महासागर में, 19 अटलांटिक महासागर में और 6 हिंद महासागर में। यानी 32 प्रशांत महासागर में, 19 अटलांटिक महासागर में और 6 हिंद महासागर में। ठीक है, 6 हिंद महासागर में है ये खोजे गए हैं। यानी 32 तो प्रशांत, 19 अटलांटिक और 6 हिंद महासागर। तो टोटल जो 57 जो गर्त है इनकी खोज है वो की गई है। इसके बाद नेक्स्ट आता है आपका जलमग्न कैनियन, ठीक है, सबमैराइन कैनियंस, महासागरीय नितल पर तीव्र ढाल वाली गहरी व संकरी वी आकार की घाटियां। कि महासागरीय ढाल पर, जैसे मैंने आपको पहले बताया था कि वी आकार यानी वी शेप जो वैली है उसी का गहरा रूप कैनियन है वो कहलाता है। कि महासागरीय नितल पर तीव्र ढालों वाली गहरी व संकरी वी आकार की घाटियों अथवा गार्जों को जलमग्न कैनियन कहते हैं। इनमें से कुछ की तुलना कोलोराडो नदी के ग्रैंड कैनियन से की जा सकती है। यानी इनमें से कुछ का जो कंपैरिजन है वो कोलोराडो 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 नदी के कैनियन से की जा सकती है, जो विश्व का सबसे बड़ा कैनियन है कोलोराडो नदी के ऊपर। जो ये क्या है कि जलमग्न जलमग्न जो कैनियन है, सबमराइन जो कैनियन है, ये गहरी और वी आकार की संकीर्ण गहरी घाटियां हैं, इन्हीं को जलमग्न कैनियन है वो कहा जाता है। उनमें से कुछ की जो कंपैरिजन है वो कोलोराडो नदी का जो कैनियन है, जो विश्व का सबसे बड़ा कैनियन है, उससे इनकी कंपैरिजन है वो किया जा सकता है। कई बार ये बड़ी नदियों के मुहाने से आगे की ओर विस्तृत होकर महाद्वीपीय मगन तट व ढालों को आर पार काटती नजर आती हैं। हडसन कैनियन विश्व के प्रसिद्ध जलमग्न कैनियन है। अनुमान है कि विश्व में 102 जलमग्न कैनियन है। कि हडसन विश्व का सबसे प्रसिद्ध जलमग्न कैनियन है और एक अनुमान के अनुसार विश्व में 102 जलमग्न कैनियन है। ठीक है कि 102 जलमग्न कैनियन है। लास्ट आता है आपका प्रवाल द्वीप। ये उष्णकटिबंधीय महासागरों में पाए जाने वाले प्रवाल भित्तियों से युक्त छोटे आकार के द्वीप हैं। कि ये उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में या महासागरों में पाए जाने वाले प्रवाल से निर्मित है वो द्वीप होते हैं, जो केंद्रीय अवनमनों को चारों ओर से घेरे हुए होते हैं। ये समुद्र का भाग हो सकते हैं अथवा कभी-कभी ताजे, खारे अथवा अत्यधिक लवणीय जल को घेरे रहते हैं। कि समुद्र का भाग हो सकते हैं और कभी-कभी अत्यधिक ताजे, खारे और जो लवणीय जल होता है उसको घेरे हुए हो सकते हैं।